Hello friends, good morning to all of you. Welcome to IAIT smart learn. आज मैं आपको Class 12th chemistry का मोस्ट इम्पॉर्टेंट सब्जेक्टिव बताने जा रही हूँ, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, ठोस अवस्था किसे कहते हैं? उत्तर है, पदार्थ की वह अवस्था जिसके अणुओं के बीच प्रबल अंतराण्विक बल होता है और जिसका आकार और आयतन निश्चित होता है, उसे ठोस अवस्था कहते हैं, जैसे लकड़ी, ईंट इत्यादि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठोस कठोर क्यों होते हैं? उत्तर है, ठोस के अणुओं के बीच आकर्षण बल या अंतराण्विक बल प्रबल होता है, जिसके कारण ठोस कठोर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठोस के आयतन निश्चित क्यों होते हैं? उत्तर है, ठोस के अणु या परमाणु के बीच आकर्षण बल या अंतराण्विक बल प्रबल होता है, इसलिए ठोस का आयतन निश्चित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठोस के गुण को लिखें। उत्तर है, ठोस के गुण निम्नलिखित हैं। पहला, ठोस का आकार और आयतन निश्चित होता है। दूसरा, ठोस का अंतराण्विक बल प्रबल होता है। तीसरा, ठोस असंपीड्य होता है, दबाने पर नहीं दबता। चौथा, ठोस का विसरण गुण बहुत ही कम होता है। पांचवा, ठोस के अणुओं के बीच अंतराण्विक दूरियां कम होती है। छठा, ठोस का अवयवी कण अणु होता है। सातवां, ठोस का घनत्व अधिक होता है। आठवां, ठोस के अवयवी कण की स्थिति निश्चित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठोसों के वर्गीकरण को लिखें। उत्तर है, ठोस को उनके अवयवी कण के आधार पर दो भागों में बांटा गया है। पहला क्रिस्टलीय ठोस, दूसरा अक्रिस्टलीय ठोस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिस्टलीय ठोस किसे कहते हैं? उत्तर है, वैसे ठोस जिसका ज्यामितीय आकृति निश्चित होता है और इसके घटक कण अणु परमाणु और आयन व्यवस्थित होते हैं, उसे क्रिस्टलीय ठोस कहते हैं। क्रिस्टलीय ठोस में दीर्घपरासी व्यवस्था होती है, जैसे sodium chloride, quartz, phosphorus, iodine इत्यादि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्रिस्टलीय ठोस किसे कहते हैं? उत्तर है, वैसे ठोस जिसका ज्यामितीय आकार निश्चित न हो और उसके घटक कण व्यवस्थित क्रम में न हो, उसे अक्रिस्टल ठोस कहते हैं। इसमें लघुपरासी व्यवस्था होती है, जैसे कांच, रबर, प्लास्टिक, बहुलक इत्यादि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिस्टलीय ठोस और अक्रिस्टलीय ठोस में अंतर लिखें। उत्तर है, क्रिस्टलीय ठोस और अक्रिस्टलीय ठोस में निम्नलिखित अंतर है। पहला, क्रिस्टलीय ठोस का ज्यामितीय आकार निश्चित होता है, जबकि अक्रिस्टलीय ठोस का ज्यामितीय आकार अनिश्चित होता है। दूसरा, क्रिस्टलीय ठोस में दीर्घपरासी व्यवस्था होती है, जबकि अक्रिस्टलीय ठोस में लघुपरासी व्यवस्था होती है। तीसरा, क्रिस्टलीय ठोस का गलनांक निश्चित होता है, जबकि अक्रिस्टलीय ठोस का गलनांक अनिश्चित होता है। चौथा, क्रिस्टलीय ठोस के घटक कण व्यवस्थित होते हैं, जबकि अक्रिस्टलीय ठोस के घटक कण व्यवस्थित नहीं होते हैं। पांचवा, क्रिस्टलीय ठोस विषमदैशिक प्रकृति के होते हैं, जबकि अक्रिस्टलीय ठोस असमदैशिक प्रकृति के होते हैं। छठा, क्रिस्टलीय ठोस वास्तविक ठोस होते हैं, जैसे शर्करा, क्वार्ट्ज, NaCl, KCl, तांबा इत्यादि। जबकि अक्रिस्टलीय ठोस आभासी होते हैं, जैसे कांच, रबड़, प्लास्टिक, रेजिन इत्यादि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिस्टल ठोस को कितने वर्गों में वर्गीकृत किया गया है? उत्तर है, अंतराण्विक बलों के आधार पर क्रिस्टल को चार वर्गों में वर्गीकृत किया गया है। पहला, सहसंयोजक ठोस या नेटवर्क ठोस, दूसरा आणविक ठोस, तीसरा आयनिक ठोस, चौथा धात्विक ठोस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहसंयोजक ठोस क्या है? उत्तर है, वैसे ठोस जिसके अवयवी कण परमाणु आपस में सहसंयोजक बल द्वारा जुड़े होते हैं उसे सहसंयोजक ठोस कहते हैं, जैसे हीरा, क्वार्ट्ज, सिलिकॉन कार्बाइड, ग्रेफाइट इत्यादि। यह विशाल चालक बनाता है, अतः नेटवर्क ठोस है। इस तरीके से मैंने आपको केमिस्ट्री का सब्जेक्टिव कंप्लीट करा दिया है। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।